सो गाइज, आज हम बात करने वाले हैं Indian Airforce XY Group airman की न्यू वैकेंसी के बारे में कि नेक्स्ट इनटेक का नोटिफिकेशन आपको कब तक देखने को मिलेगा एंड नेक्स्ट एग्जाम कब तक हो सकता है, आने वाली वैकेंसी का डीओबी यानी डेट ऑफ बर्थ क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, कब से कब तक के डेट ऑफ बर्थ वाले कैंडिडेट उस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, क्या इस बार भी रैली भर्ती आएगी या फिर ये एक all over India general intake होने वाला है, सारी चीजें डिस्कस करेंगे। सो सेशन काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स की ये डिमांड आ रही थी। सो सभी क्वेरीज इस वीडियो में सॉल्व करने वाला हूं। मेक श्योर आप बिना स्किप करे वीडियो का एंड तक जरूर देखें। सबसे पहले बात अगर की जाए नोटिफिकेशन की, तो अगला नोटिफिकेशन आपको दिसंबर मंथ में देखने को मिलेगा, सेकंड या थर्ड वीक के बीच। अभी इसके पीछे का लॉजिक भी मैं आपको क्लियर करूंगा, बट उससे पहले दूसरी बात कि एग्जाम कब तक होगा। तो एग्जाम आपका थर्ड वीक ऑफ अप्रैल में होगा। अब ये मैं ऐसे ही कुछ भी नहीं बोल दे रहा हूं, इसके पीछे एक लॉजिक है एंड वो लॉजिक क्या है। सो, अभी आपका इंटेक 2 2022 तो कैंसिल हो चुका है, या यूं कहिए कि वो इंटेक फर्स्ट 2022 में ही मर्ज हो चुका है। सो, अभी नेक्स्ट इंटेक जो होगा वो आपका होगा इंटेक 1 2023 एंड हर बार फर्स्ट इंटेक का नोटिफिकेशन दिसंबर मंथ में आता है और एग्जाम आपका अप्रैल या मई के बीच ही हो जाता है। और ये मैं इसलिए भी कह सकता हूं क्योंकि अभी लॉकडाउन जैसी सिचुएशन तो है नहीं, तो सब कुछ अपने टाइम पर होने वाला है जैसा कि पहले हुआ करता था। अब बात अगर की जाए कि ये रैली भर्ती होगी या एक जनरल इंटेक, तो ये एक जनरल इंटेक होने वाला है जिसमें ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे एंड सभी का एडमिट कार्ड भी आएगा, फिर चाहे आपकी कुछ भी परसेंटेज क्यों ना हो। रैली भर्ती अगर आनी होती तो अब तक आ चुकी होती, और रैली भर्ती पहले की तरह सिर्फ कुछ स्पेसिफाइड स्टेट्स के लिए आएगी जैसे पहले आती थी बिहार, झारखंड, उड़ीसा के लिए, एंड इससे आपके इंटेक पर कोई असर नहीं पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की, दैट इज डीओबी यानी एयरफोर्स न्यू वैकेंसी का एज लिमिट क्या रहने वाला है। तो एज लिमिट आपका होगा 15/7/2001 से लेकर 30/6/2005 यदि आपको एज रिलैक्सेशन मिलता है, क्योंकि पिछला इंटेक कैंसिल हुआ है तो मे बी एज रिलैक्सेशन आपको मिले। अदरवाइज आपका एज लिमिट रहने वाला है 15/1/2002 से लेकर 30/12/2005। या सिंपली आप ये समझ लो कि अगर फॉर्म फिल करते वक्त आपकी एज 16 से 20 साल के बीच है, देन आप एलिजिबल हैं इस वैकेंसी के लिए, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। बाकी रही बात प्रिपरेशन की, तो आप हमारे चैनल पर एक्सेस कर सकते हैं, कंप्लीट सिलेबस आपको यहाँ पर मिल जाएगा। एंड जैसे ही इसका नोटिफिकेशन आउट होता है, न्यू बैचेस भी स्टार्ट होंगे तो आप उन्हें ज्वाइन कर सकते हैं, फ्री क्लासेस होंगी। एंड मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इसके साथ साथ आप अगर फर्स्ट टाइम अपीयर होने जा रहे हैं, स्पेशली जो कैंडिडेट फर्स्ट टाइम एग्जाम देंगे उनको मैं रिकमेंड करूंगा कि आप कोई भी एक मॉक सीरीज जरूर से परचेज करें, ताकि आपको आइडिया लग जाए कि एग्जाम में क्वेश्चंस किस तरीके से बनता है, पैटर्न क्या रहता है एग्जाम पेपर का।
मैंने पर्सनली अपने केस में यूज़ किया था टेस्ट बुक, तो मैं आपको भी वही रिकमेंड करूंगा। बेनिफिट यहाँ पर एक ये है कि अगर आप एक बार पास परचेज कर लेते हैं देन आपके लिए एयरफोर्स तो क्या बाकी जितने भी एग्जाम्स हैं सभी की टेस्ट सीरीज ओपन हो जाएंगी। आपको अलग-अलग एग्जाम के लिए अलग-अलग पे करना नहीं पड़ेगा। बाकी कूपन कोड मैंने नीचे दिया है, अगर आप इसका यूज़ करते हैं देन आपको अच्छा खासा डिस्काउंट भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो आप अपनी प्रिपरेशन को काफ़ी अच्छे लेवल पर ले जा सकते हैं। बाकी कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, then let me know in the comment box.